Hello everyone, welcome back to my channel this side Siddhi. And आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ एंशंट मेसोपोटामिया का जो आपका टॉपिक है, जिसमें आपके सबसे पहली सभ्यता, पहली सिविलाइजेशन Sumerian civilization के बारे में आप सभी ने इतना रिक्वेस्ट किया था कि मैम Sumerian civilization पे वीडियोस लेकर के आओ, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है। आप वीडियो के एंड तक बने रहना, बिना वीडियो को स्किप करें आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में देखनी है। आप लोगों को इसके बाद ये टॉपिक बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपके मेसोपोटामिया के अंदर टोटल हमें फोर सिविलाइजेशन देखने को मिलती है, जो कि मैंने आपको Mesopotamia Civilization जब उस पढ़ाया था तो उसमें उस वीडियो में ऑलरेडी मैं सारा कुछ डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर आप में से जिसने भी वो वीडियो नहीं देखी है तो World History की प्लेलिस्ट में जाकर के चेकआउट कर सकते हैं, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज मैं आपको Sumerian civilization सबसे पहले डिस्कस करने वाली हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपके सिलेबस में Sumerian civilization है, आप लोगों ने इस वीडियो को देख लिया, उसके बाद आपको कहीं और जाने की या कुछ और पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे पहले मैंने आपको Babylonian civilization ऑलरेडी मैं करा चुकी हूँ, जिन्होंने इस वीडियो को नहीं देखा है जाकर के World History की प्लेलिस्ट में चेकआउट करना, नहीं तो Babylonian civilization का topic by siddhi tiwari search करेंगे तो भी मिल जाएगा, जहाँ पर आपको बेबीलोनियन सभ्यता के बारे में भी अच्छे खासे तरीके से समझ आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को और देखते हैं कि सुमेरियन के जो लोग आए थे मेसोपोटामिया में कहाँ रहे, क्या क्या हुआ, वो सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले जितने भी हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो, मेरे फर्स्ट बार टाइम यहाँ पे वीडियो देख रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो। रात के साढ़े नौ बजे आपको हमारे चैनल पे वीडियो देखने को मिलेगी। आगे जितनी भी वीडियोज़ आए उसका अपडेट पाने के लिए वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर बिल्कुल भी मत करना भूलना। आप सभी के कहने से मैं इतना करती हूँ, तो आप लोगों को भी सपोर्ट करना चाहिए, उस चैनल को खूब आगे जाओ। अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। चलिए स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं अपने इस टॉपिक की तरफ। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपके बात करने वाली हूँ आपके एंशंट सुमेरियन के बारे में। इस समय जब ये लोग आए थे, ठीक है, जब मैंने आपको मेसोपोटामिया पढ़ाया था तो उसमें मैंने बहुत अच्छे खासे तरीके से डिटेल में कराया हुआ है और जिन्होंने वो वीडियो देखी है उनको अच्छे खासे तरीके से याद भी होगा, जिसमें आपने देखा था कि मेसोपोटामिया किसे कहते हैं। ये आपका एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है, लैंड बिटवीन टू रिवर्स। ये मैंने आपको बताया था। तो लैंड बिटवीन टू रिवर्स मतलब कि आपके नदियों के बीच की भूमि जो आपका पार्ट होता है उसे हम मेसोपोटामिया कहते हैं। और हमने एक चीज़ देखी थी आपके Mesopotamia Civilization के पास कितने रिवर्स हमें देखने को मिलती है, दो, एक थे आपके टिग्रिस और एक है आपका यूफ्रेट्स। ये सब कुछ मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ।
तो मेसोपोटामिया के क्या कि आपके पास जो यहाँ पे नदियाँ देखने को मिलेगी वो टिग्रिस और यूफ्रेट्स हैं, क्योंकि हमने एक चीज़ देखी थी कि आपकी जो सिविलाइजेशन यानी कि जो आपकी सभ्यता आपको देखने को मिलती है, ये कैसे लोग सेटल हुए, इसके कारण मैंने आपको दो बताए थे। सभ्यता तब बनी जब से आपकी एग्रीकल्चर यानी कि आपकी किसकी शुरुआत हुई, आपके एग्रीकल्चर की यानी कि खेती की, ठीक है। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर की शुरुआत की वजह से आपके लोगों को एक जगह सेटल होना पड़ा, जिसकी वजह से आपकी सभ्यताएं बनी। और दूसरा मैंने आपको बताया था आपके मेटल्स, ठीक है, आपके धातु मेटल्स के वजह से भी, क्योंकि आप सेटल भी हो रहे हो, आपको अपने हाउसेस भी बनाने हैं, बिल्डिंग्स भी बनानी है, तो उसके लिए टूल्स वेपन्स की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो इसी तरीके से हमारे सबसे पहली जो सिविलाइजेशन, पहली जो सभ्यता जो आपको देखने को मिलती है वो थी आपकी मेसोपोटामिया, ठीक है। मेसोपोटामिया जो यहाँ पे सेटल हुए हैं कौन से, टिग्रिस और यूफ्रेट्स, क्योंकि इनको भी जो मेन काम था, इनका भी जो मेन इकोनॉमी थी वो आपका क्या था, वही आपका एग्रीकल्चर था। तो जब आपको एग्रीकल्चर का काम करना है तो आपको ऐसी जगह ढूंढनी पड़ेगी जहाँ की लैंड क्या हो, फर्टाइल हो, उपजाऊ हो, जिसके वजह से आप अपनी खेती वहाँ पे कर सके। और उपजाऊ लैंड आपको भी पता है वहीं पे मिलेगी जहाँ पे आसपास आपको रिवर देखने को मिलता है, इसीलिए आपके टिग्रिस और यूफ्रेट्स आपको देखने को मिलता है। चलिए आगे अगर हम बात करेंगे, इस क्षेत्र के पहले निवासी ग्रीक नहीं बोले थे। ये केवल हजारों साल बाद था कि मैसेडोनिया के राजा ग्रीक भाषी सिकंदर महान ने इस भूमि पर विजय प्राप्त की और अपनी संस्कृति को अपने साथ ले गए थे। हमने पहले भी बहुत सारी वीडियोस में देखा है और मैंने कई सारी वीडियोस में ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है कि आपके चाहे मेसोपोटामिया हो, ठीक है, सबने अच्छा खासा रूल किया, आपके इजिप्ट ने किया, चाइना ने किया, देन आपके एम्पायर स्टार्ट हुए, ग्रीक एम्पायर यानी यूनानी सब सभ्यता आपकी शुरुआत हुई, देन आपके पर्शियन भी आए और आपके रोमन भी आए। इन सभी को एट दी एंड क्या होता है, आपके अलेक्जेंडर द ग्रेट, ठीक है, जिन्हें आप सिकंदर भी कहते हो, इन्होंने ही सभी जगह को कॉन्कर कर लिया था। और ये बात हम सभी जानते हैं कि आपके पूरे एंशिएंट हिस्ट्री में, पूरे प्राचीन इतिहास में सबसे बड़ा एम्पायर, सबसे बड़ा साम्राज्य किसका था, आपके अलेक्जेंडर द ग्रेट का, या फिर आप जिन्हें सिकंदर भी कहते हो, ठीक है, सबसे बड़ा एम्पायर था जो बाद में इन्होंने सारा कुछ कॉन्कर कर लिया था। ये एक बात हो गई। आगे चलते हैं। मेसोपोटामिया की सभ्यता का पालना या शुरुआत माना जाता है, ठीक है, कंसीडर्ड एज क्रेडल और बिगिनिंग, क्योंकि अभी हमने देखा सबसे पहली सभ्यता जो आपको देखने को मिलती है वो मेसोपोटामिया की थी। यहाँ बड़े शहरों में नदियाँ बहती है और कई प्रगति हुई। मेसोपोटामिया पहली नज़र में सभ्यता के फलने फूलने के लिए एक आदर्श स्थान की तरह नहीं दिखता था। ये गर्म और बहुत सूखा होता था। निचले मेसोपोटामिया यानी कि जो आपका जो लोअर मेसोपोटामिया में बहुत ही कम बारिश होती थी, ठीक है, इसलिए इन दोनों नदियों के स्रोत पर पहाड़ों में पिघलने वाली बर्फ़ ने वार्षिक बाढ़ पैदा कर दी। बाढ़ ने हर साल नदियों के किनारों पर गान जमा किया जो उपजाऊ समृद्ध मिट्टी है। यही कारण है कि मेसोपोटामिया उर्वर वर्धन का हिस्सा हुआ और मध्य पूर्व के में भूमि का एक क्षेत्र उपजाऊ और वर्धन आकार में समृद्ध है।
देखो यहाँ पर क्या है, आज क्या है, इनका जो लोअर मेसोपोटामिया का जो आप पार्ट देख रहे हो, यह बहुत ही ज़्यादा क्या था, गर्मी थी और बहुत ही ज़्यादा ड्राई था, जिसके वजह से क्या हुआ, आपको लैंड तो हमारी फर्टाइल बनेगी नहीं, तो उसके लिए हमें रिवर चाहिए ही चाहिए, क्योंकि तभी आपकी लैंड फर्टाइल बनेगी। तो यहाँ पर हमने देखा था, और जहाँ भी आसपास आपकी रिवर्स होंगी वहाँ पे साल में एक बार फ्लड ज़रूर आता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा ये यूफ्रेट्स रिवर मैंने पहले भी बताया हुआ है कि ये यहाँ पर ये स्टेबल रिवर थी, ठीक है, ये बहुत स्टेबल थी, इसमें ज़्यादातर फ्लड नहीं थे, तो उसके आसपास लोग सेटल हुए थे। स्टार्टिंग की अगर मैं बात करूँ तो टिग्रिस से इसके आसपास लोग सेटल नहीं हुए और इसलिए इस टिग्रिस के थ्रू इन्होंने ट्रेड भी नहीं करा था, क्योंकि ये रिवर स्टेबल नहीं थी, ठीक है। इसके वेव्स बहुत हाई थे, यहाँ पे फ्लड के पूरे पूरे चांसेस होते हैं, इसी वजह से यहाँ पे लोग बाद में स्टार्टिंग में नहीं रहे। मैक्सिमम यूफ्रेट्स के आसपास सबने सेटल हुए और इसी के थ्रू इन्होंने सारे काम, अपने ट्रेड का काम यहीं पे किया और एग्रीकल्चर भी इन्होंने इसी के आसपास किया था। ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें। आइए चलिए बढ़ते हैं। ये रहा आपके पास बहुत अच्छे खासे तरीके से, ये रहा आपका फर्टाइल क्रेसेंट वाला पार्ट नज़र आ रहा है, ये रहा आपका टिग्रिस, ठीक है, ये रही आपकी यूफ्रेट्स। तो फर्टाइल क्रेसेंट वाला एरिया, आप एक चीज़, एक बात हम यहाँ पर समझ गए कि आपके फर्टाइल क्रेसेंट वाला एरिया कौन सा होता है, कौन सा वाला होता है, जहाँ पर आपकी जो लैंड है वो फर्टाइल हो, उपजाऊ हो और जहाँ पर आप खेती कर सकते हैं। तो ये पूरा ग्रीन वाला पार्ट आपको नज़र आ ही रहा है। क्लियर हो गया। तो ये रहा आपका टिग्रिस, मैंने बताया, ये रहा आपका यूफ्रेट्स। और ये लोअर मेसोपोटामिया का पार्ट है, is located of modern country of Iraq, और जो कि आपका अपर मेसोपोटामिया है आपको सीरिया और टर्की में देखने को मिलता है, ठीक है। टर्की बहुत अच्छे खासे तरीके से आपको ये नज़र आ रहा है। ये आपका कौन सा पार्ट है, आपका अपर मेसोपोटामिया है, ठीक है। और अगर मैं वहीं पे बात करूँ कि आपके लोअर मेसोपोटामिया जो आपका ये इराक वाला पार्ट दिख रहा है, ये सीरिया ये रहा, तो ये दोनों पार्ट जो आप देख रहे हो ये आपका अपर का है और सीरिया वाला जो देख रहे हो ये आपका लोअर का है, ठीक है। लोअर मेसोपोटामिया के जो लोग हैं कहाँ पे थे, आपके इराक में, और ये जो ऊपर जो टर्की और आपका सीरिया नज़र आ रहा है ये आपका अपर मेसोपोटामिया है। और ये वाली जगह अगर आप देखोगे तो ये रहा आपका फर्टाइल क्रेसेंट वाला एरिया, जहाँ पर ये दो नदियाँ थी, ये रही, ठीक है, ब्लू लाइन आपको नज़र आ रही है, और ये रहा आपका पूरा ग्रीन पार्ट जहाँ पर ये लोग खेती करते थे, ठीक है, अपना एग्रीकल्चर का काम करते थे। ये रहा आपका इजिप्ट, नेक्स्ट सिविलाइजेशन, आपको पता ही है ये सब मेडिटेरियन सी, क्योंकि ये सारे के सारे जो ट्रेड करेंगे इसके रिवर के थ्रू तो जाना ही पड़ेगा, जहाँ पर हमने सबने अच्छे खासे तरीके से पढ़ा है और समझा है कि रोमन एम्पायर ने सबसे पहले अपना एक्सपेंशन मेडिटेरियन सी में ही किया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब अगर हम बात करते हैं जिसमें मैंने अभी आपको क्या बताया कि सुमेरियन सबसे पहले लोग हैं जो जिन्होंने आपके मेसोपोटामिया में माइग्रेट किया था, ठीक है। दे क्रिएटेड सिविलाइजेशन, और इन्होंने सबसे समय पर अपने समय पर अच्छी खासी सभ्यता करी थी। इनकी शुरुआत 5500 साल पहले मानी जाती है। सुमेरियन ने अपनी खुद की एक सिटी बनाई थी और इसके बारे में सभी ने पढ़ा है और नाम पता भी होगा, जिसे हम उर कहते हैं। उर शहर सबसे पहले सुमेरियन के लोगों ने ही बनाया था। और सिविलाइजेशन आपका वो फेज़ होता है, वो पार्ट होता है जब से आपकी किसकी शुरुआत होती है, आपके ब्रोंज एज की, ठीक है। यानी इस समय के जो लोग हैं आपके कांस्य का यूज़ करना सीख चुके थे। तो ब्रोंज आपको भी पता है कि इस किससे बनता है, आपके कॉपर से, आपके तांबे से बनता है और आपके टिन को मिला करके आपका ब्रोंज रेडी होता है। तो सुमेरियन के लोगों ने सबसे पहले ब्रोंज बनाना सीखा था कि कैसे हम इन दोनों को मेल्ट करके और कितना ऐड करके देन तब ब्रोंज बनता है। ये सारा कुछ इन्होंने यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद सुमेरियों ने निचले मेसोपोटामिया में नदियों के किनारे शहरों का निर्माण किया। कहाँ पे? लोअर मेसोपोटामिया पे, याद रखना। उसके बाद आपके व्हील यानी पहिया, आपके हल और आपके लेखन यानी कि आपके व्हील, प्लो, आपके राइटिंग, ये सब की उपलब्धि इन्होंने पाई। और जब मैंने आपको मेसोपोटामिया पढ़ाया था तो मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया था उसमें कि आपके व्हील का इन्वेंशन, आपके पहिए का इन्वेंशन मेसोपोटामिया में हुआ था। चाइना में पहिए का आविष्कार नहीं हुआ, उसके कोई भी सोर्सेज हमें देखने को नहीं मिलते हैं, मेसोपोटामिया में मिलते हैं। इसीलिए चाइना के लोगों को व्हील्स की जब भी ज़रूरत पड़ी तो उसने किससे लिया था, आपके मेसोपोटामिया से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The farmers in Sumer created levees to hold back the flood from their field and cut canals to channel river water to the field. The use levees and canal is for called irrigation. तो यहाँ पर एक बात है कि अब क्या है, आपके सुमेरियन के लोगों ने आपकी सिंचाई के लिए, इरिगेशन के लिए, क्योंकि एग्रीकल्चर आप कर रहे हो तो मैंने आपको पहले भी बताया था हम हमेशा आपके नेचर पे डिपेंड नहीं रह सकते, ठीक है, कि बारिश होगी तो, क्योंकि एक बात रहती है कि चलो फ्लड आएगा तो हमेशा सबको नुकसान तो सबको पता होता है, बट उसके फ़ायदे क्या होते हैं कि आप उससे आपकी लैंड भी क्या हो सकती है, फर्टाइल हो जाती है, तो इरिगेशन का काम ईजिली हो जाता है। बट हर साल ऐसा होगा ये तो कहीं लिखा नहीं है, तो इसीलिए अब आपको यहाँ पर देखने को क्या मिलेगा कि यहाँ पर उन्होंने बांध बनाए, ठीक है। नदी के पानी को खेतों तक पहुँचाने के लिए नहरों को काट दिया गया। बांधों और नहरों के उपयोग को सिंचाई कहा जाता है। तो यहाँ पर क्या है, इरिगेशन के लिए अब ये सारी चीज़ें आपको इस समय देखने को मिली। ये सुमेरियन का एक और आविष्कार रहा कि यहाँ पे लेविस और कैनाल्स इरिगेशन के टाइम के इन्होंने यूज़ किया था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलो ये तो आपकी एग्रीकल्चर की बात हो गई। सुमेरियन की एक आम भाषा थी और वह एक देवी देवताओं में विश्वास करते थे। देखो सुमेरियन के लोग हैं वो सुमेरियन ही लैंग्वेज, अपनी भाषा जो है वही बोलते थे।
एक से अधिक ईश्वर में विश्वास बहुदेववाद कहलाता है। हमें भी पता है कि आपको भी कि पॉलिथिज्म क्या होते हैं, जो एक से ज़्यादा गॉड में बिलीव करते हैं। सात महान राज्य थे जिसमें से प्रत्येक का अपना राजा था और एक इमारत जिसे जिगारूट कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि आपके मेसोपोटामिया में भी आपको मोनार्की सिस्टम यानी राजतंत्र देखने को मिलता है। यहाँ पे भी राजा आए थे, इन्होंने भी रूल किया था, ठीक है, और अच्छा खासा एक्सपेंशन भी किया था। अब माइंड में आ रहा होगा कि सिविलाइजेशन के टाइम पर एक्सपेंशन की क्या ज़रूरत है, ठीक है। एम्पायर में तो चलो आपको समझ में आता है क्योंकि एम्पायर यानी आपके जब साम्राज्य बने थे उसमें तो हमारे युद्ध बैटल्स हमें देखने को मिलते हैं, बट सिविलाइजेशन के टाइम पर हमें कोई भी युद्ध देखने को नहीं मिलता। तो फिर क्यों आपके सभ्यता के समय पर एक्सपेंशन यानी इसका विस्तार करने की ज़रूरत है। देखो उस समय आपके सिविलाइजेशन के समय पे ना आपके कुछ छोटे छोटे ट्राइबल ग्रुप्स होते थे, ठीक है, ये लोग अटैक करते थे, तो इनसे प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने आप को पावरफुल दिखाने के लिए सिविलाइजेशन को का भी विस्तार किया गया था। अदरवाइज जितना भी वो सिविलाइजेशन था उतने में काम बन जाता, बट उससे काम नहीं बनने वाला था। इस समय आपको कोई बड़ा बैटल देखने को नहीं मिलेगा कि जैसे बड़े बड़े युद्ध एम्पायर आयरन एज के टाइम पर हमें देखने को मिलता है। ब्रोंज एज में ऐसा कुछ नहीं है कि हमें कोई बैटल स्पेसिफिक देखने को मिलता है। इस समय कोई बड़ा बैटल नहीं होता था, छोटे मोटे ही होते थे। यहाँ पर जो भी लड़ाइयाँ होती थी वो थ्रोन के लिए होती थी आपकी, ठीक है। तो ये इसलिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं देखने को मिलता। एक्सपेंशन भी हुआ था, विस्तार भी यहाँ पर होता गया था, ये भी एक बात है। चलिए, तो यहाँ पर आपने बात कर लिया आपके जिगारूट के बारे में। शीर्ष पर एक मंदिर के साथ एक बड़े पिरामिड के आकार की इमारत जो एक सुमेरियन देवता को समर्पित थी। जिगारूत आपको समझ में आ गया, ये आपके क्या है, यहाँ पर इस राजा के खुद के यहाँ पे एक बिल्डिंग थी, एक लार्ज पिरामिड आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर। हालांकि सुमेरियन शहर राज्यों के बहुत बड़े सम, कुछ सामान्य थे। उन्होंने नदी के पानी के नियंत्रण के लिए लड़ाई लड़ी जो एक मूल्यवान संसाधन है। प्रत्येक शहर राज्य को अपने पड़ोसियों से अपनी रक्षा के लिए सेना की आवश्यकता थी। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया कि अपना एक्सपेंशन करना ही करना है, ठीक है। कोई बड़ी लड़ाई तो नहीं हुई थी, लेकिन विस्तार आप करोगे और यहाँ पे प्रोटेक्शन की भी ज़रूरत थी, लेकिन ऐसा नहीं था कि इस समय आपकी कोई स्टैंडिंग आर्मी की ज़रूरत है और हमें ना ही कोई इस समय स्टैंडिंग आर्मी हमें देखने को मिली। स्टैंडिंग आर्मी की ज़रूरत हमें तब होती है जब हम कोई बड़ा युद्ध या बड़ा बैटल को लड़ते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे नेक्स्ट स्लाइड पे एक और पिक्चर्स आपके सामने है, तो ये आप देख सकते हो। आपका यहाँ पे जो मैंने अभी जिगारूट बताया, एक टॉलेस्ट बिल्डिंग है इस मेसोपोटामिया की सिटी की, जो कुछ इस तरीके से नज़र आता है जो आपके सामने है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। अब हम बात करेंगे यहाँ पर आपके कुछ इन 1922 में एक इंग्लिश आर्कियोलॉजिस्ट है जिनका नाम है सी लियोन वोले ने यहाँ पर उनके अकॉर्डिंगली क्या था कि उर सुमेरियन राज्य की खोजने की उम्मीद थी कि दक्षिण इराक गए। यहाँ पर उर मैंने आपको बताया सबसे पहला इनका शहर है।
वूली ने अपने दिन के कुछ सर्वश्रेष्ठ या पुरातत्व सीखा था और अब वे अपने दम पर हमला करने के लिए तैयार थे। बहुत से लोगों ने महसूस किया कि उर केवल एक मिथक है, लेकिन वूली और एक पादरी का बेटा अपने पिता द्वारा उर के बारे में बताई गई कहानी से मोहित था, जो बाइबल के अनुसार इब्राहिम का जन्म स्थान था। तो इब्राहिम यहूदी धर्म जो है, ईसाई धर्म हुआ, आपका इस्लाम हुआ, तीन एकाश्वरवादी धर्मों में से केंद्रित व्यक्ति है। तो यहाँ पर क्या माना, कुछ का मानना है कि उर्दू आपका शहर है, ये एक इमेजिनेशन है, ऐसा कोई शहर था नहीं। लेकिन कुछ क्या बोलते हैं कि ये होते हैं, ठीक है, बाइबल के अकॉर्डिंगली अगर ये बोला जाए, ये आपके जो इब्राहिम थे उनका बर्थ प्लेस माना जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके जुडाइज्म, क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, इन सभी के लिए या क्या माना जाता है कि यहाँ पर थे, लेकिन कुछ का मानना क्या है कि एक इमेजिनेशन है, ऐसी कोई चीज़ थी नहीं, ऐसा कोई शहर हमें देखने को मिलता नहीं है। फिर आपके जो वूली है, एक जिगारूट के खंडार के पास खुदाई करने के लिए फैसला उन्होंने किया, क्योंकि आर्कियोलॉजिस्ट इनका काम ही यही है और हिस्ट्री में जब तक हम पूरे अच्छे तरीके से श्योर नहीं हो जाते तब तक हम उस चीज़ में आगे नहीं बढ़ते हैं। तो यहाँ पर दो खाइयों को खोदना इन्होंने स्टार्ट कर दिया था। फिर आपके जो वूली ने फिर क्या पुष्टि किया कि ये स्थल उर का प्राचीन सुमेरियन शहर राज्य था। फाइनली ये बात आ गई जब इन्होंने खुदाई करी और तब इन्हें सामने समझ में आ गई कि उर जो है आपका सुमेरियन का एक सिटी स्टेट है, ठीक है। उर की वूली की खोज के साथ वहाँ एक कलाकृति और कब्रें भी आज से चालीस पैंतालीस सौ साल पहले सुमेरियन के जीवन की एक झलक देती है। वूली ने आम लोगों की कब्रों की खोज की, लेकिन शाही कब्रों की भी खोज की जिसमें पुअबी नाम की एक सुमेरियन रानी भी शामिल थी। इसमें क्या था कि आर्कियोलॉजिस्ट है तो इन्होंने शहर भी आ क्या फाइनली इन्होंने बोल दिया कि उर आपका जो एक शहर है वो सुमेरियन का एक बनाया हुआ शहर है, ठीक है। और उसमें आपके जो कॉमन पीपल हुए और जो आपके रॉयल्स के भी ग्रेव्स आपको देखने को मिलते हैं, उसमें एक सुमेरियन की क्वीन भी थी जिनका नाम था पुअबी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आर्कियोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंगली आपको देखने को मिलेगी। फिर अराउंड तेईस सौ साल की बात पहले की ईसा पूर्व की बात ये लोग कर रहे हैं। आपके सारगांव कौन है, ये अच्छे खासे कमांडर थे, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि सुमेरियन में भी राजा आपको देखने को मिलेंगे, इनके समय पर अच्छी खासी आपको आर्मी ऑर्गेनाइज देखने को मिलती है, जिसमें डोंकी ड्रॉन वॉर चैरियट्स आपके यूज़ किए गए थे। सुमेरियन के स्वतंत्र शहर राज्यों को अकड़ के सारगोन द ग्रेट नामक एक व्यक्ति द्वारा जीत लिया गया था। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया सुमेरियन में कॉन्कर कर लिया था सारगोन द ग्रेट, इसको बोला जाता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इन्होंने अच्छे खासे समय पर रूल किया था। सारगांव आपके एक अकेडियन थे, मैंने आपको चार सिविलाइजेशन बताया था, सुमेरियन, आपके अकेडियन, असेरियन और बेबीलोनियन, ठीक है। बेबीलोनियन मैंने आपको करा दिया, आप सुमेरियन करा रही हूँ। अकेडियन भी याद रखना, सारगांव के जो लोग हैं ये क्या थे, ये खुद ही एक अकेडियन का था जो रेगिस्तानी खानाबदोशी का एक सेमेटिक समूह था।
अकेडियन कौन है? आपका एक सेमिटिक ग्रुप है। मैंने आपको पहले ही कहा था कि यहाँ पर एक छोटे छोटे ट्राइबल ग्रुप्स होते हैं जो अटैक करते हैं, जिसमें से एक क्या नाम है आपके सेमिटिक है। बेबीलोनियन कराया था तो मैंने आपको हिट्टिटाइज यानी हित्तियों का नाम भी बताया था। तो ये सारे कुछ छोटे ग्रुप्स होते हैं जो यहाँ पर अटैक करते हैं, ठीक है। सुमेर के उत्तर में मेसोपोटामिया में बस गए। तो याद रखना जो सुमेरियन थे वो मेसोपोटामिया के नॉर्थ में जाकर सेटल हुए थे। कहाँ पर? नॉर्थ में। Settle in Mesopotamia just north of Sumer. तो याद रखना मेसोपोटामिया के उत्तर में जाकर के सुमेरियन लोगों ने अपना सेटल हो गए, वहीं से इन्होंने अपने रूल किया, वहीं से ये पावरफुल बने। सुमेरियन राजा लुगल जगसी ने सरगांव के खिलाफ सुमेरियन राज्यों का गठबंधन बनाने की कोशिश करी, लेकिन वह अकेडियन से हार गया। यहाँ पर आपके एक राजा और आते हैं जिसका नाम है सुमेरियन किंग लुगन जैगिसी। इसने पूरी कोशिश करी कि वो सुमेरियन को जीत सके सरगांव द ग्रेट से, बट ऐसा कुछ हो नहीं पाया और वो हार गए। फाइनली सरगांव का पहला साम्राज्य निर्मित माना जाता है। सरगांव ने अगाड़े को अपने साम्राज्य की राजधानी बनाई। तो सरगांव द ग्रेट आपको ये देखने को मिलेगा, सुमेरियन के ये फेमस राजा थे और इन्होंने आपकी जो कैपिटल भी बना दी, ठीक है, कैपिटल अगाड़े इन्होंने अपनी राजधानी बना ली, अपनी Sumerian civilization की पहली राजधानी आपको देखने को मिलती है। और ये सरगांव द ग्रेट जिन्हें कहा जाता है, ये आपके सुमेरियन एम्पायर के अच्छे खासे राजा थे जिन्होंने अच्छे समय पर रूल किया था। आगे बढ़ेंगे, आपके सरगांव की जो बेटी थी, ठीक है, उनकी दुनिया की ये पहली लेखिका थी, क्योंकि उन्होंने अपनी देवी देवताओं के बारे में लिखी गई कविताओं का एक सेट पर अपना नाम भी लिखा था। सरगांव के बेटे भी थे और पोते ने भी उसके बाद शासन किया था, लेकिन अंततः अकेडियन साम्राज्य गिर गया और पुराने बेबीलोनियन साम्राज्य द्वारा प्रतिस्थापित हो गया। तो यहाँ पर क्या हुआ, फिर फाइनली इन सभी ने अच्छा खासा रूल किया। आपको सारे रूलर्स के बारे में नहीं करना, माइंड में ये आ रहा होगा कि हमें सुमेरियन एम्पायर करना है, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सुमेरियन एम्पायर करोगे तो हमें सारे रूलर्स के बारे में पता होना चाहिए, ऐसा आपको कुछ नहीं करना। सरगांव द ग्रेट आपको याद रखना है। उसके बाद उसके बेटे और उनके ग्रैंडसन सबने रूल किया था और एट दी एंड ये एम्पायर ख़त्म हो जाता है और फिर आपके बेबीलोनियन एम्पायर में रिप्लेस हो जाता है। इसको मैंने बहुत अच्छे खासे तरीके से वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस करा दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो आप World History की प्लेलिस्ट में जाकर के भी चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो आपको MHI 01 की भी प्लेलिस्ट में ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपके एग्जाम में आता है। MHI 01 का फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो तो आपको मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले मैं ये जितने भी हमारे चैनल पर नए हैं तो पहली बात तो हमारा Telegram Channel है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोनों Telegram Channel को ज्वाइन कर लो। एक आपके pdf कब जब भी यहाँ पर क्लासेस होती है उसका लिंक शेयर किया जाता है।
और सेकंड Telegram Channel है आपके डाउट और क्वेरी के लिए। तो आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है और या आप नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहते हैं, आपके एग्जाम से रिलेटेड कुछ भी आपको पूछना है, आप सारा कुछ वहाँ पे पूछ सकते हैं, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और साथ ही साथ हिस्ट्री के लिए Paid Classes ऑल्सो अवेलेबल है। आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपको हिस्ट्री के लिए कोई क्लासेस चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp नंबर आपको मिल जाएगा, आप वहाँ पर WhatsApp नंबर पर सारी Paid Classes की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपके सब्जेक्ट में हिस्ट्री, चाहे आप ग्रेजुएशन के हो, पोस्ट ग्रेजुएशन के हो, एंट्रेंस के हो, चाहे कॉम्पिटेटिव, चाहे आप सेमेस्टर वाइज कोई भी आपका एग्ज़ाम हो, क्लासेस लेना चाहते हैं तो बाकी आप लोग WhatsApp नंबर नहीं तो WhatsApp नंबर, Telegram Channel, तो मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है history Edupoint के नाम से, आप वहाँ पर भी मुझे मैसेज के थ्रू बाकी की डिटेल ले सकते हैं, ठीक है। और आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, वीडियो पसंद है लाइक शेयर ज़रूर करना, क्योंकि आप लोग लाइक शेयर बहुत कम करते हैं, बहुत ही कम। तो जल्दी से जल्दी एक बार लाइक और शेयर कर दो। और चलिए अब बढ़ते हैं वापस अपने टॉपिक की तरफ। अब हम आपके प्रशासन यानी कि आपके एडमिनिस्ट्रेशन की बात करेंगे कि क्योंकि इनके समय पे आपका प्रशासन कैसा था। सुमेरियन मेसोपोटामिया सभ्यता के सच्चे निर्माता थे। यहाँ पे अच्छा खासा ये ट्रू बिल्डर है मेसोपोटामिया का। तो सभ्यता आपकी लगभग 3500 ईसा पूर्व सुमेरिया के कई शहरों का निर्माण किया। जो आपके Sumerian civilization ने 3500 बीसी के टाइम पर अगर आप देखोगे बहुत सारी सिटीज़ बिल्ट करी थी सुमेरियन ने मेसोपोटामिया में, जिसमें से एक शहर है आपका निपुर, लागेश, उर, किश। ये चार मेजर सिटीज़ है आपकी सुमेरियन ने जो शहर इसने बनाए थे अपने टाइम पर। प्रत्येक नगर राज्य का राजा सर्वोच्च अधिकारी होता था। हर एक शहर में, हर एक सिटी में राजा अपने अच्छा खासा वहाँ रूल कर रहा है, अच्छी खासी इसकी अथॉरिटी आपको देखने को मिलती है। मेन इंपॉर्टेंट याद रखना, इन्होंने अपने टाइम पर ही चार शहर, और मैंने आपको बता दिया ये चारों के चारों आपके सुमेरियन के शहर है, आपके सुमेरियन की क्या है, फोर मेजर सिटीज़ जो आपको याद रखनी है। अब आगे इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट शहर राज्य की राजनीतिक गतिविधियों का मुख्य स्थान जो था वो आपका जिगुराट था, जो कि सुमेरियन का एक टेम्पल था, मंदिर था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपके ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चंस आ सकते हैं तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। आजकल ये चीज़ें स्टेटमेंट में भी पूछी जाती हैं। सुमेरियन पुजारियों की पटेशी के नाम से जाना जाता था। जो आपके सुमेरियन के जो प्रिस्ट होते हैं, जो पुजारी हैं, वो किसके नाम से जाने जाते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पटेशी। किसके नाम से? पटेशी के नाम से जाने जाते हैं, जो सुमेरियन के पुजारी यानी कि जो प्रिस्ट होते थे। वह सुमेरियन प्रशासन के मुख्य वास्तुकार थे और उनकी सलाह से राज्य पर शासन करते थे। तो king rule by the state by their advice. तो यहाँ पर आपको भी पता है, हमें भी पता है कि जो राजा है वो कोई भी काम करता है तो किससे पूछ के करता है? प्रिस्ट से, ठीक है, कि ये टाइम सही है, कौन सा टाइम सही है, वॉर भी आपको लड़ने जाना है, युद्ध लड़ने जाना है, कौन से समय पर जाना चाहिए, तो एक परफेक्टली टाइम। तो टोटली वो आपके प्रिस्ट यानी ब्राह्मण्स पर डिपेंड भी रहते थे किंग, इसलिए आपने देखा है सोसाइटी में सबसे टॉप पर इसीलिए आपके ब्राह्मण्स होते हैं, देन फिर क्षत्रिय होते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर राजा से भी ऊपर कौन है? आपके ब्राह्मण्स यानी कि आपके प्रिस्ट होते थे, क्योंकि राजा भी कोई भी कुछ भी काम करेगा तो वो बिना प्रिस्ट से पूछ कर नहीं करेगा।
इसीलिए सोसाइटी में सबसे ज़्यादा पावरफुल आपके ब्राह्मण्स यानी कि प्रिस्ट माने जाते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ेंगे। आर्ट ऑफ राइटिंग, इनके समय पर राइटिंग कौन सी आपको देखने को मिलती है, जो मैं ऑलरेडी आपको मेसोपोटामिया में बता चुकी हूँ। क्यूनिफॉर्म इनकी राइटिंग है, ठीक है। क्यूनिफॉर्म का मतलब आपको पता है, जिसको नहीं पता गूगल पे जाके सर्च करना किस तरीके की ये राइटिंग आपको देखने को मिलती है। Sumerian were read from right to left, ये लोग जो पढ़ते थे कैसे पढ़ते थे, राइट टू लेफ्ट पढ़ते थे, ठीक है। और यहाँ पर हमें बहुत सारे टैबलेट्स भी मिले थे जो कि मैं आपको ऑलरेडी प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस करा चुकी हूँ, वहाँ से देख लेना, वही सारा कुछ ये लिखा है, कुछ भी नया नहीं लिखा है। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि टैबलेट्स आपको मिलेंगी देखने को, ठीक है। इसमें सारा रिकॉर्ड लिखे जाते थे कि कौन से लेबर ने कितने काम किया, कितने घंटे काम किया, सारा कुछ उसमें लिखा हुआ होता था। और जो भी कुछ लिखा जाएगा तो राइटिंग कौन सी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, क्यूनिफॉर्म, ये आपको याद रखना है। आपके सुमेरियन ने थ्री फिफ्टी, साढ़े तीन सौ से ज़्यादा साइंस यहाँ पर यूज़ करे हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कितने, 350 साइंस से भी ज़्यादा से ज़्यादा इन लोगों ने यूज़ करे हैं। और ये वाला इंपॉर्टेंट हेडिंग है जो मैंने आपको बताया, सुमेरियन जो यहाँ पे पढ़ते हैं, सुमेरियन के ये क्यूनिफॉर्म लेखन दाएँ से बाएँ पढ़े जाते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत कन्फ्यूजन होता है सबको, राइट टू लेफ्ट है, बहुत बार एग्जाम में ये पूछा जाता है और आपको पता भी होना चाहिए, समझ आया। चलिए कैलेंडर की बात करते हैं। मेसोपोटामिया में मैंने आपको कैलेंडर भी बहुत अच्छे तरीके से बताया था कि वही सुमेरियन ने महीनों और वर्ष को निर्धारित करने के लिए कैलेंडर को तैयार किया था। उनके, उन्होंने एक वर्ष में 12 चंद्र मासों में विभाजित किया, वही आपके 12 महीने जो आज भी आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। उन्होंने चंद्रमा की गति के आधार पर एक एक महीना का निर्धारण किया। प्रत्येक महीने में 30 दिनों में इन्होंने फिर डिवाइड करा। कुछ वर्षों के बाद सुमेरियन राजाओं ने एक वर्ष के एक में एक महीना और जोड़कर 13 महीना कर दिया था, 13 मंथ। सुमेरियन के कुछ जो आगे जैसे जैसे राजा आते गए तो उन्होंने क्या करा कि नहीं 12 महीने नहीं होते, 13 महीने होते हैं, 13 मंथ कर दिया था। उनका कैलेंडर अब दोषपूर्ण था क्योंकि ये एक वर्ष 5 दिन समायोजित नहीं कर सकता था। इस प्रकार 365 दिन हो गए, 360 थे, लेकिन अब क्या है उनके अकॉर्डिंगली 360 से 5 दिन उन्होंने एक्स्ट्रा कर लिया। तो अब आपको भी पता है साल भर में हमारे कितने डेज़ होते हैं, 365 डेज़ होते हैं। बाद में आपके जो जितने भी अरेबियंस आए, आपके हेब्रू आए, इन्होंने सुमेरियन कैलेंडर को स्वीकार भी कर लिया और आज यही हमारे कैलेंडर में आपको देखने को मिलते हैं कि हमारे ट्वेल्थ मंथ होते हैं और हर एक महीने में थर्टी या थर्टी वन डेज़ होते हैं और पूरे एनुअली हमें thirty sixty three sixty five days और आपका वही जो 4 साल ईयर बाद अगर आप करोगे तो 366 यानी आपका 4 साल में जो आता है, जो अब आगे आने वाला है नेक्स्ट ईयर में। ये सारे कैलेंडर के प्रोसेस है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। व्हील और कार्ट की बात कर लेते हैं, पहिए और गाड़ी की। मानव जाति के इतिहास ने सुमेरियन का एक महान योगदान पहिया था, ठीक है। इस पहिए के सुमेरियन सभ्यता की प्रगति को गति दी। कुम्हार एक चाक के माध्यम से विभिन्न आकार प्रकार के बर्तन बनाता था। पहिए वाली गाड़ियाँ भूमि मार्ग पर व्यापार और वाणिज्य की सुविधा प्रदान करती थी। सुमेरियों द्वारा पहिए के इस आविष्कार ने उन्हें इतिहास के पन्नों में अमर कर दिया, क्योंकि व्हील का इन्वेंशन हमें मेसोपोटामिया में ही देखने को मिलता है। इससे इनको अब ट्रेड व्यापार करना भी ईजी हो गया। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। अब जब ये सारा कुछ है, ट्रेड भी कर रहे हो, व्यापार के बारे में भी देख लेते हैं। आपके सुमेरियन व्यापार और वाणिज्य के क्षेत्र में बहुत ही सक्षम था। ये ज्ञात है कि उन्होंने भारत सहित एशियाई देश के साथ व्यापार किया। इन्होंने क्या मानना है कि आपके इन लोगों ने किसके साथ ट्रेड किया, आपके एशिया की कंट्री के साथ साथ आपके इंडिया के साथ भी किया और आपके साथ साथ इन्होंने इजिप्ट के साथ भी व्यापार किया था। मैंने आपको पहले बताया, जैसे आपके मेसोपोटामियन के पास वुड, इजिप्ट हो उसके पास भी वुड, हड़प्पा के पास सबसे ज़्यादा प्रीशियस स्टोन्स, ठीक है, चाइना के पास आपके सिल्क रूट अच्छा था, सिल्क था, ठीक है, पेपर का भी इन्वेंशन उन्होंने किया। बाकी उससे पहले तो सारा कुछ जो ट्रेड हो रहा है आपके बार्टर सिस्टम के थ्रू हो रहा है, ये आपको याद रखना है। उर जो आपके शहर है वो इंटरनेशनली यहाँ पे ट्रेड बना, यहाँ पे लोगों ने किया। सुमेरियन मुख्य के खाद्यान्न आयात, अब यहाँ से जो भी चीज़ें सुमेरियन अपनी इंपोर्ट करता था, ज़्यादातर आपके वूल हुआ, ठीक है, आपके रेशम पोशाक, धातु के सामान और खजूर, ये सारी चीज़ें क्या होती थी, इंपोर्ट करते थे। क्या, wool, silk dress, metallic goods और आपके डेट्स। और समय की प्रगति के साथ सुमेरियन ने अनाज के बदले चांदी का स्वीकार किया था, ठीक है। ओवरऑल सुमेरियन सभ्यता मेसोपोटामिया सभ्यता की पहली अभिव्यक्ति थी, यानी पहली मैनिफेस्टेशन थी। सभ्यता की विशेषताएं उनके योगदान दर्शाती है। पच्चीस सौ ईसा पूर्व के आसपास अकेडियन के आक्रमण के बाद सुमेरियन सभ्यता समाप्त हो गई। इस सभ्यता ने दुनिया में की संस्कृति में विभिन्न योगदान दिया। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया सुमेरियन आपकी सबसे पहले इन्होंने रूल किया। इसके बाद अब आएंगे आपके अकेडियन, ठीक है, जिन्होंने यहाँ पे रूल किया था। अकेडियन के बाद आते हैं आपके बेबीलोनियन, जो कि मैं ऑलरेडी डिस्कस करा चुकी हूँ। बेबीलोनियन के बाद आपके लास्ट रूल करते हैं असेरियन, जो हम नेक्स्ट वीडियो इसी पे लेकर के आने वाली हूँ। चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि नेक्स्ट वीडियो असेरियन सिविलाइजेशन पे मैं लाने वाली हूँ और बताने वाली हूँ कि असेरियन जो आए तो इन्होंने क्या क्या किया, इनका क्या योगदान रहा है। अकेडियन नहीं करेंगे, अकेडियन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है और किसी भी एग्जाम में इतना नहीं पूछा जाता। सबसे ज़्यादा आपके सुमेरियन, आपके असेरियन और आपके बेबीलोनियन एग्जाम में आते हैं, इसलिए आपका सबसे ज़्यादा फोकस इन्हीं पे होना चाहिए। बाकी आशा करती हूँ सारी चीज़ें अच्छे खासे तरीके से समझ में आ गई हैं। सुमेरियन ने भी अच्छा खासा योगदान दिया, अपने समय पे चार शहर बनाए, अच्छा खासा ट्रेड भी किया, ये सारा कुछ मैं आपको बता चुकी हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अच्छा टॉपिक था सुमेरियन, जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा भी जाता है।
ठीक है, यहीं अगर हम बात करें आपके मेसोपोटामिया में, मैंने आपको बताया था कि ये आपकी क्या थी, वेल्दी सिविलाइजेशन थी, क्योंकि इसने किसी पे भी रोक टोक नहीं लगाया था, कोई भी यहाँ आ सकता है, रह सकता है, अच्छा खासा ट्रेड कर सकता है, कोई भी पाबंदी नहीं थी। यहाँ की भी लैंड बहुत अच्छी खासी फर्टाइल थी, इसलिए मैक्सिमम लोग, क्योंकि सारे के सारे क्या थे आपके नोमैटिक यानी कि खाना बदोशी लोग थे, इसलिए सारे के सारे यहाँ पे लोग ट्रेड करने आते थे। ठीक है, किसी को कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं था, सब कुछ अच्छे खासे से कर सकते हैं। रही बात तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया सब डिक्लाइन कैसे हुआ मेसोपोटामिया, वो मैं बता चुकी हूँ। अब बात है कि सुमेरियन आपका ख़त्म हो जाता है कैसे, अकेडियन ने अराउंड टू पच्चीस सौ बीसी के अराउंड पे हमला कर दिया और सुमेरियन गया, देन अकेडियन आए, क्योंकि वो एक रूल करेगा दूसरा उस पर अटैक करेगा, तब ख़त्म होगा, तब दूसरा आएगा। इस तरीके से बेबीलोनियन आएगा जो अकेडियन को ख़त्म करेगा और बेबीलोन को ख़त्म करेगा फाइनली आपके असेरियन। ठीक है, उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे बहुत अच्छे खासे तरीके से, सारा कुछ मैं आपको बताऊंगी। उसके लिए मेरे चैनल पे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। अच्छी क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोग मुझे history Edupoint Instagram हैंडल है, मुझे फॉलो कर सकते हैं, Telegram channel link description box में, नहीं तो सर्च कर सकते हैं। और आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। नेक्स्ट वीडियो आपको असेरियन सिविलाइजेशन पे देखने को मिलने वाली है। ठीक है, आप नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पे चाहते हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको हेल्पफुल रही हो और वीडियो पसंद आई हो। तो चलिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.